सामने आ रही हैं कि नाराजगी है जर आब ये लाइफ तस्पीरे हम आपको दिखा रहा है इस वक्त आप देख सकते हैं किस तरीके से इंतजार यहां पर हो रहा है और फिलहार तो ये लाइफ तस्पीरे हम आपको दिखा रहा है जैसा कि हमने पहले भी आपको बता एक्स्क्र सिर्फ खास तस्वीरे जीत्तरपदेश उक्त्रा खंड पर आप इस वक्त देख रहे हैं व्रिंदावन में बागी बिहारी के दर्शन करने के लिए इस वक्त पहुंचे हुए लाइफ तस्वीरे इस वक्त आपके टेलविजन स्ट्रीन पर हम आपको दिखा रहा है चौपर से पहुंचे हैं और यहाँ पर बाके बिहारी के दर्शन वो करेंगे सबसे पहले आशिर्वाद देंगे बाके बिहारी के दर्शन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर पहुंचेंगे बाके बिहारी के दर्शन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर पहुंचेंगे बाके बिह पुजारी जो ग्रे मंद्रा मिश्रा पुजा कराएंगे वो भी अंदर लेकिन खास बात यह है कि देखी जो आम जनता है उनको दर्शन के लिए यहाँ पर रोका नहीं गया है दूसरा जो प्रवेश्दवार है बहां से आम जनता दर्शन के लिए अंदर अभी भी मौझूद अभी भी मौझूद हैं वो दर्शन कर रहे हैं निकल रहे हैं अंदर किसी को रुपने की अजासत हला कि नहीं है लेकिन बाके बिहारी के दर्शन करने के लिए लोग जा जरूर रहे हैं वीतर तो यह तस्वीरे में आपको इस वक्त दिखा रही हूँ यहां से जहां पर ग् प्यारी भी कर ली गई है और दूसरा वो सीधे मंदिर के तरफ अंदर प्रवेश कर जाएंगा अब जो पुलिस के अला धिकारी है वो यहां पर पहुँचे हुए हैं गेट जो है वो खोल दिया गया और एक्स्क्लूसिब तस्वीरे जी इंदुस्तान पर आपको दिखा र अमिश्या पहुँचे हैं बाके बिहारी मंदिर में प्रवेश कर गए ग्रे मंद्री अमिश्या यहां पर बाके बिहारी मंदिर में अमिश्या जो है वो अंदर अब अंदर प्रवेश कर गए और यहां पर अमिश्या यहां पर नजर आ रहे हैं और यहां राधे राधे के باقی بیہاری کے جو ڈعرے ہیں भो लग रहे हैं और उसकी तस्वीरे में आपको दिखानी हूँ उसकी तस्वीरे में आपको दिखानी हूँ आमिश्रा देखिए राधे राधे का जो गले में गले में देखिए यहाँ पर इन्हों ने श्रिकान शर्मा भी इनके साथ में मौजूद है आमिश्रा भी यहाँ पर बाकि बिहारी मंदिर बहुत चुक है बहुत चुक है अगर वो मीडिया से मखादिब होंगे क्योंकि आमिश्रा यहाँ पर अंदर जा रहे हैं और अंदर जा करके पूझाशना करेंगे सीधे वो अंदर की तरफ गए यहाँ पर श्रिकान शर्मा भी मौजूद थे हुर्जा मंत्री सिटिंगे मिले और वो अंदर की तरफ बीज़पी के तमाम जो नेता है वो भी और फिर वो सीधा अंदर प्रवेश कर गए अमिश्रा यहाँ हाला की मीडिया से भी वो मुखातित नहीं हुए पहले वो अंदर गए हो सकता है दर्शित करने के बाद क्योंकि एक्जिट भी यहीं से करेंगे अमिश्रा अब अंदर किसी को भी प्रवेश नहीं करने दिया ज़ा रहा है, जो आम जनता है, उसको भी रोग दिया गया है, अब अंदर किसी को भी प्रवेश की इजासत नहीं है, ग्रियमंत्रीया मिश्रा भी भीतड की तरफ जा चुके हैं, वो तस्वीर हमने आपको दिखाई आभी भी, आपको नजर आ रह है वहाँ से वो दर्शन भी कर रही थी बाकि बिहारी मंदिर में प्रवेश कर चुके हैं हमिशा और वहाँ दर्शन कर रहे हैं माक्सिमम दस से पंद्रा मिनिट का वक्त जो यहां पर वो बिताएंगे और उसके बाद वो अपनी चंसभा के लिए निकल जाएंगे देखिए अ अब इसलिए बार-बार मांग उठ रही है कि यह बाकि बिहारी मंदर को भी यहां पर जिस तरीके से आईवग्ध्या में भविर राम मंदर का निर्मान हुआ काशिव विश्वनात कॉरिडॉर का निर्मान हुआ अब मंदिरों का जिर्न दौर यहां भी होना चाहिए और इ ऐसी तस्वीरे हमें देखने को मिलती है भीड बहुत जादा होती है और ऐसी गलियां तंग है कि लोगों को आने में भी घंटों घंटे लग जाते हैं लाइन बाहर रोड तक लगी रहती है जहां हमेशा का काफिला रुका हमेशा को भी वहां से पैदा लाना पड़ा भीतर की तरफ कोई भी फोर्विलर नहीं आ सकता प्रवेश नहीं कर सकता क्योंकि इतनी चौड़ी गली नहीं है सड़के हैं ही नहीं और इसी अब पाश्र में उत्रप्रदेश में विज़ए देगा तो मत्रव में जो दोबारा जीत कर आना जरूरी है क्योंकि हर हाल में बड़ पिज़ए पी चाहती है कि मत्रव और उसके आसपास के जतनी भी सीटे हैं वो बड़ पिज़ए उसके जीता हैं नहीं कर दोबादी होती है तो यह आप तस्वीरे इस पक्त लाइब देख रहे हैं, क्या कुछ चल रहा है अभी बाके बिहारी के मंदर में, वो आप देख सकते हैं, तो यह आप पूझा अच्ना करने के लिए फिलहाल यहाँ पर पूँच चुके हैं, प्रशाद और जो पूझा अच्ना का पूरा सलसला है, वो शुरू हो चुका है, यहाँ बाके बिहारी मंदर में जैसा की तलक लगाया जाता है और यहाँ पर यह देखेगा, उन्हें आशि अभी जो कुछ चल रहा है उसकी तष्पीर कनेहीं हमारे साथ इस्वक्त जाधज जओनकारी के साथ अजुट है कनेहीं handlar था सपीर इंकम लग अपर अजिक जनाककी इंकर यहां पर रूख शेका विसा employment ठीर तेरां विदुझा करेंगे बर्त आप अछे लिए Unfortunately पूजा आशना करेंगे हम इसके लिए खास वरता त्यारियां की गई हैं सामां प्रताभी मगाई जाई है साधिका यादरफूल पूसको एत्र शेता भी महत्तपूर है और पूजा स्करीब 10-15 मेंट की बताई जा रही है बिल्कुल करेंगे जो तस्पीर हम आपी दर्शकों को दिखा रहे हैं देख पार हैं पूजा अचना चल रही है जैसा कि आप भी बता रहे हैं कि अभी 15 बिन तकरीबन यहाँ पर लगेगा लेकिन यह कहा जाए यहाँ पर कि जाट लेंड को साधने की कोशिश बेमिशा की यहाँ पर है और जो बड़ी दिगज नेता है अब वो जमीन पर उतुर चके हैं क्योंकि अब पता है यहाँ पर ह यहाँ पर बाके बिहारी के दर्शन करके वापस लोट रहे हैं और यहां यहां बीच में आप देखे किस तरीके से लोगों से भी घृरे हुए ग्रेमंटरी अमिश्रा और और ये देखिए यहाँ पर ग्री मंत्रिया मिश्रा चुकि कोशिश की जा रही है कोशिश की जा रही है उन तक पहुशने की लेकिन ग्री मंत्रिया मिश्रा सीधे सीधे जैसे आए वैसे उस रास्ते से होते हुए यह जा रहे हैं इन्हों ने यहाँ मीडिया से भी इन्हो तो यहां की तस्वीर में आपको दिखा रही हूँ जो तवाम सेक्यूरिटी ए ग्रे मंतरिया मिश्रा के साथ वो यहां पर अंदर आप भी मंदर में मौझूद थे जीत का आशिरवाद लिया मिश्रा ने हमां के वियारी जीत का आशिरवाद दिया और प्रचन बौमस से पु पुरे दुनिया में भारती जन्ता पार्टी के सत्ता में आने से इस भारत की संस्कृत का मान बढ़ा है सम्मान बढ़ा है और मंदिर मतुरा का भी भब और दिब्ब बनेगा और जन्क सायोग से बनेगा शुक्रिया दो देखे यहां पर जो लोग हैं उनसे कलपना नहीं की थी कि 2014 में 73 सीटे बीजेपी के खाते में और दाल देंगे और धानमाति नरेंद मोदी का चेहरा था और वो इससे महुलत है लेकिन जो उन्होंने बनाया था देखिए सचीन एक और बात है अमीशा का पहले है उसको जोड़ना केवल वर्क को नहीं बलकि छोड़ी छोड़ी जाती है अगर यादो वोट उनके पालेम नहीं आता है गहर यादो को कैसे ला सकते हैं उसमें कौन को जाती है तो कहीं न कहीं मैक्रो मैनेजमेंट के लिए उन्होंने एक अलगी बात करते हैं आप भी मैसेज क्या मैसेज है कि योगी जी के नितत्त में प्रचंड बहुमत के साथ भारती जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है और हमारी जो कल्चर है वो विश्व में गौरवानवित हो रही है जाहिर सी बात है सबको उमीदे हैं बीजेपी को भी है कि दुबारा वापस आएंगे अखिले से आदो थोड़ी दिरबाद जब प्रेस कॉन्फरेंस करेंगे जहन चोधरी के साथ तो भी एक दावा करेंगी कि उनकी सरकार इस वार बन रही है जाहिर सी बात है दावे तो हो आश्रवाद मिल लाता हो और इस विए कहीं न कहीं अमिसा ने जो इस पूरे बेल्ट में अपने दोरे के दोरान यहीं से शुरुवाद की है सचीन तो ये हम तस्मीरे आपको अस वक्त लाइब दिखा रहे हैं बाके विहारी मंदर से ये तस्मीरे हैं पूजा आचना यहाँ पर अमिस शाह ने की है आश्रवाद लिया है जीत का आश्रवाद लिया है जो कुजारी उनके साथ मौचुक थे वो बता रहे हैं कि जीत का आश्रवाद यहाँ पर से अमिस शाह ने लिया है और ये हम आपको बता दे खास विशेश तैयारी सुरक्षा को लेकर यहाँ पर है हाला कि अभी किसी भी तरीके का बयान उनकी तरफ से सामने निकल के नहीं आए यानि कि मीडिया से मुखात्र नहीं हुए भारत वाष्ष में सनातन धर्म के अस्थापना हो यही हमारा में मुद्दा है और तमाम लोग जो इस वक्त आ रहे है यहां ग्रेह मंत्री आकर के गए है मांग उठ रही है कि मतरा में भी मंदर जो है ओव भव्य बनना चाहिए और मंदर तो है लेकिन और खुपसूरत होना चाहिए क्या मुद्द यह मुद्दे वरिंदावन के जन्ता के का तिया जिगता है ड़जर्धा बढलीया बने होता ही आनंद है वरिंदावन की जन्दा चाहती है कि गर्व करें तो दबा हुआ है मर्चित में वो खुलना चाहिए वो खुलना चाहिए वो बर के तरह उटना चाहिए भीड बहुत जादा यहां पर हो गई है क्योंकि लोगों को इजासत नहीं दी जा रही थी और लोग अब यहां से जो जाने हैं वो शुरू हो चुके हैं और देखे पूरी पहले जो तैयारिया की गई थी अब अब हटाया भी जा रहा है यह टार्पिट वगरा भी जो बिचाये गए थे उसको भी अब हटाया जा रह करेंगे वोट मांगेंगे बीजेपी के लिए और यही वो तमाम मुद्धे हैं जिसको साधने की कोशिश बीजेपी की तरफ से की जा रही है और उसी देशा में बाके बिहारी का आशिरवाद लिया आते ही और आशिरवाद लेने के बाद सीधे ग्रे मंत्री अमिश्रा जो तो फिलाल ये बता दें आपको अमिश्रा जो है अब पूजा आचना करकर निकल चुके हैं और जस मकसद से वो पहुँचे हैं उस मकसद को यहां पर लेकर आगे बढ़ रहा हैं दो तस्वीरे भी ज़र आप देखे गए छोटे बच्चे को जो की फूल माला लेकर उनके प दिया है उस मकसद को साधने के लिए आपर से रवानगी उनकी फिलाल हो रही है आगे और लगातार जो भी तस्वीरे हैं जो हलचल मापर चल रही है वो हम आप तक पहुचा रहा है खास यह तस्वीरे जीत प्रदेश उत्राखन सबसे पहले आप तक पहुचा रहा है को बीच जा जाये श्री जी बाबा आश्रम में मददाताओंसे शुथ सtsåमबाद करने वाले हैं में नीव कहीं भी हिलती भी नजर नाए उसकी ये तमाम कोशिश हैं जो की शुरू हो चुकी हैं अब क्योंकि समय नहीं बचा है जादा तो ऐसे में किसी भी तरीकी की कोई कोर कासर जो है बीजीपी की तरफ से नहीं छोड़ी जा रही है यसलिए तमाम जो दिगज हैं वो यूपी पर निकल चुके हैं और अब मैदान में हैं अभी तक सिर्फ बातों की बात हो रही थे लेकिन अब मैदान में पहुँच चुके हैं मैदान में जाकर जनता से संभा सादने की कोशिश हो रही है ताकि जनता के मन की बात भी बैतर तरीके से जान ली जाए और इस वी के एजिंडे का नया सेंटर जो है वो भी बन चुका है यहां पर मत्रा वासियों की नीड जानते मत्रा वासियों के जरूरत जानते वे यहां पर काम हो रहा है काशी विश्वनात को तरीके से सवारा है एक नई सौगात दिये है यहां पर काशी वासियों को अब मत्रा वासियो क्योंकि उम्मीद वो यहीं है बीजेपी से बीजेपी सरकार से कि उद्धार यहां पर भी बाके बिहारी का किया जाए कंजस्टिट क्योंकि पाफी जादा यह एरिया है जब लोग यहाँ पर पहुंचते हैं तो पैर रखने की जगह नहीं होती। आस्था जादा है लेकिन उ मीदे लोगों की अब बढ़ चुकी है कि काशी विश्वनात को सवारा है तो अब बाके बिहारी के दर्शन के लिए भी लोगों की सुवधाय जो है बहतर होंगी जो एक साल तक यहां पर धरने परदसन हो रहे थे दिल्ली बॉडर पर और पस्चिमी यूपी हो या फिर हर्या पंजाब मों एक अलग महौल था लेकिन उसके बाद आप देखिए कि बहुत इस्तितिया बदली है पहले बीजेपी के जंडे लगी हुई गारियों को तोड़ दिया जाता था अब कारिकरता हो या फिर नेता हो खुल्याम परचार कर रहे हैं तो कहीने कहीं ओ जो एक महौल था नाराजगी वाला वो लगबग दूर हो चुका अब भरोसा दिलाने वाला काम और इसलिए जाटने दाऊंस जब अमिस्ता ने मुलाकात की तो यह भरोसा दिया कि जो पिछले पांच साल में जो उनको सुरक्षा मिली हुई है या विकास के लिए जो जो योगी सरकार या नोदी सरकार ने किया है उसको सब के सामने रखा गया तो नाराजगी दूर हो चुकी है ऐसा बीजेपी के निताउक मना अब उनमें एक बार फिर से भरोसा दिला जाय रहा है कि बीजेपी उनके साथ है आप हमारे साथ आई है कल जीस तरह से अमिसा ने कहा था कि आप भी से लड़ रहे हैं आप अगर समझवादी पार्टी के उन उमिद्वारों के वोट देंगे जिनके कारण से आपकी इस्थिती 2017 से पहले खराब होई थी बहु बेटियों को निकलना मुश्किल हो गया था तो एक भरोसा और इस्थिती का आकलन उनके सामने करा जा रहा है तो बहुत हद तक है कि बीजेपी की नेताव कंसर जाट समधाय को भी यह पता चल गया है कि नराजगी भले बीजेपी से हो गुसा भले बीजेपी से हो लेकिन वोट किसको देना है इस पर उनको फीर से पुनेरविचार करना होगा को कि कल ही अमिशा ने कहा था कि आपकी अच्छा के लिए मोदी जी भी लगे हुए हैं और हम लोग लगे हुए तो जाहिरते बात है नाराजगी दूर हो चुकी है इसे बीजेपी नेताव का मनना और पक्के तर पर उनको भरोसा हो जाए बीजेपी में इसकी कवायद चल रही है तो ये कोशिश है नाराजगी दूर करने की और इस बीज जिस तरीके समिशाहा ने कहा कि आप नाराज हो सकते हैं मुझसे लड़ भी सकते हैं लेकिन वोट बीजेपी को ही दीजिए विकास चाहिए तो बीजेपी का ही साथ जो है आपको देना होगा